पूरे दिन भूखे प्यासे रहने के बाद जब सामतारी का समय होता है तो सभी लोग मिलकर अपनी घरों में रोजा खोलते हैं और रोजा खोलते समय खजूर जरूर होता है क्योंकि इसलामिक धर में खजूर की जो मानियता है वो काफी महत्व मानिजाती है वह अगर हम देखे तो विग्यानिक डिश्ची शेबिस की महत वह काफी अलग होती है तो यह अभी हमारी मौजूदगी राजदानाचे के डेली मार्केट में है जहां पर तरह तरह के खजूर है अलग अलग वेराइटी के खजूर है अलग कि हम जानेंगे रोजा में खजूर कि दिश्ची शेबिस देखे तो काफी अलग होती है तो हमारे साथ कुछ दुकानदार मौजूद उनसे जानेंगे पहले कि कौन-कौन से वराइटी के उनके पास खजूर है कौन-कौन से वराइटी की खजूर है अलो मेकजूल है अंबर है मगरूम है अजवा है और सगाई है शुक्री है मरिया में कहां से लाया गया है यह खजूर सब साओधी अरब क्या होगा रेट आपका 600 रुपे से लिए 16 रुपे तक कैसी हुई इस बार बहुत बढ़ी होगी है अब सवाल एक इसलामिक धर्म में देखा जाय तो खजूर खाकर ही रोजा खोला जाता है क्या मानेता है इसके माना नहीं कि हुजूर सब्सक्राइब का आजवा खजूर हांत के लगाए हुए इसलिए ज्यादा इसको माना रखते है खजूर से ताकत मिलती है और भी कुछ चाचा जी है चाचा ये बताईए कि खजूर का बहुत अलगी महत्व होता है रोजा में लोग खजूर ही खा के क्यों रोजा खोलते है क्या महत्व है इसको बिसमिल्लाइरहमानी रहे रोजा इसलिए कि आराब मुल्क में जो है खजूर जादा पादा होता था और अल्ला कर रसूलने इसको सुनत करार दिये कि इसको इसको खाकर रोजा भी रख सकते हैं रोजा खोल भी सकते हैं और भी ऐ है है कि वाय खजुर Все फाइड़ा ही फायदा फाइब पहुंचा था के लिए फाइदा है सेल्ग के लिए फाइदा है यह वित्र चीजिए खाजूर जी है पैगंबर पहली बार जब रोजा किये थे तो वो खुञोंगे तो उसे जो सुनत कररार दिया गिया है कि अल्ला कर रसूर ने जो चीज हुकुम किया, सुनत हो गिया, अर अरा में खजूर आज भी पैदावारी बहुत जादा है, उस वक्त भी था, और अल्ला का रसूल ने इसको खाये, चाहे गरीबी में खाये, अमीरी में खाये, सुनत करार दिया गिया इसको, फैदा ही फैदा है, सिफा है सियात के लिए, आप भी खाय एक पर को कविध्र हितुए आपड ऑे अnormतल येंगों कीया पाई मेख्या खाए की यहां आथ शानी कि मुस्कुल करें से छोज़ा करनेुट सक्क्रमार्ट। आपके नजर से इसकी क्या है महत्वा है और एहम्याद पानी भी खुलते, खजूर है, खञूर एक फल है, और ये खजूर जो है सब के लिए सब लोग काते है, इसी बात नहीं है की ख़ली मुसलमानी खहते हैं इसा बात नहीं है यह सुनत है जो हम लोग फास्टिंग के टाइम में खाते है खजूर है ना यह सुनत है शिफा है फाइदा है पेठी के लिए लोग भी रोजा खोलते वक्त खजूर खाते हैं अबेशे का खजूर खाते हैं साख जूर लिए वैस बार अभी कलमी लिए बहुता अजूआ अजूआ होता है अजूआ है कैसे केजी मिल चाहिए ल हजार बारासो चौदा रुपे किलो हैं कि महंगा काफी महंगा नहीं इसमें सिफाय उस दवा है नोग दवा खरिदते हजार पत्ता और वो खाना चीए खजूर सब को खाना चीए तो सुना आपने की खजूर के काफी अलग अलग महत्वह है जिस तरीके सिनों ने बताया कि सुननत का प्रतीक माना जाता है खजूर और भी ऐसे और भी दुकानदार एक भाई है उनसे बात करते हैं कि कि हमारे पास अब प्रतीके खजूर आए देखिए सबसे बनिया में आएका यह कलमी आएका यह सबसे बेस्ट है इसको खाई आगा विकनेस भी ने लगे का दिन भार भी एक ठोट खाई एक विकनेस ने लगे गा अधिया आएक आप एक सुचालीस उप्या यह खजूर देखिए अर यहाएक आजवा आता है खजूर सुला सुर्पे की लोग कल्मी खजूर जी जी वह अलगी फाइदा है रमजान का महौले अलग होता है वह अलग का सुल्द भी है समझें और यह साल में हम लोग आता है यह परव दो दिन में एद है और बजारों में इद को लेकर काफी रौनक आरी हालनकि आप और भी एक साइट देख सकते हैं यहां पर भी खजूर है लोग खजूर ले रहे हैं और इती खरीदारी भी करते हुए नज़र आ रहे हैं और भी हमारे साथ एक दुकान डार है उनसे जानेगे कि कौन-कौन से वराइटी की खजूर इस बार आई है खजू से बहुत तरह का फैदा है एक तो हम अब लूबिंग आपको पूरा करता है दिन भर का सुष्टी नहीं लगेगा दिन बर चाहल पाल रहिए घये गर और भी उसे इसका बहुत तरह का फैदा है इसलामिक धर में आगर हम बाद करें तो उसकी क्या महत्व Nyamuk आपको बता दे कि इसलामिक धर में खजूर की काफी महत्व है जब भी लोग रोजा खोलते हैं तो खजूर खाकरी खोलते हैं इस तरह किसा हम आपको बता दे कि जो पैगंबर हजरत मुहम्मद थे वो जब पहली बार रोजा किये तो वो खजूर खाकर ही रोजा खोले थे और तभी से इसलामिक धर में खजूर की काफी अलग ही महत्वा देखी जा रही है वह एकर हम वग्यानिक दिश्टी से बात करें तो वग्यानिक दिश्टी चे भी खज विस्रादनिस पोशाची